इसरो का बड़ा खुलासा। आखिर क्यों बेहद अहम थे शुरुआती चार सेकंड? चंद्रयान तीन मिशन अगर चार सेकंड की देरी से लॉन्च नहीं हुआ होता तो क्या होता? चंद्रयान माइनस तीन मिशन को सफल नहीं होता तो क्या होता? भारत का चंद्रयान तीन मिशन अगर चार सेकंड की देरी से लॉन्च नहीं हुआ होता तो मून मिशन खटाई में भी पड़ सकता है। भारत के सफल चंद्रयान तीन मिशन को पूरी दुनिया ने सराहा है। चांद के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान तीन की सेफ लैंडिंग का श्रेय इसरो को जाता है। इसरो ने अब खुलासा किया है कि अंतरिक्ष मलबे से बचने के लिए चंद्रयान तीन के प्रक्षेपण में चार सेकंड की देरी की गई थी। यदि आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर देते हैं तो हमें सपोर्ट मिल जाता है। आप सभी का भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने सोमवार को खुलासा किया कि अगर साइंटिस्ट विनाशकारी टकराव से बचने के लिए महत्वपूर्ण गणना करने में सक्षम नहीं होते तो चंद्रमा पर भारत के ऐतिहासिक मिशन का रास्ते में विनाशकारी हश्र हो सकता था। यह सब इसरो के सक्रिय और निर्णायक अंतरिक्ष प्रबंधन के कारण ही था कि चंद्रयान माइनस तीन मिशन को सफल बनाया जा सका। रॉकेट के उड़ान भरने से पहले ही महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया था। चार सेकंड की देरी से हुआ लॉन्च। इसरो ने एक रिपोर्ट में कहा है कि अंतरिक्ष मलबे के एक टुकड़े से बचने के लिए चंद्रयान तीन का प्रक्षेपण चार सेकंड की देरी से किया गया था। भारत ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में चंद्रयान तीन की सफल सॉफ्ट लैंडिंग से इतिहास रच दिया था और इस क्षेत्र में अपना यान उतारने वाला वह दुनिया का पहला देश बन गया था। क्या कहा इसरो ने? वर्ष 2023 के लिए Indian situation space awareness report ISSAR के अनुसार चंद्रयान तीन का प्रक्षेपण टक्कर संबंधी आकलन के आधार पर चार सेकंड की देरी से किया गया था। इसरो ने कहा कि यह देरी अंतरिक्ष मलबे से बचने के लिए आवश्यक थी। लैंडर मॉड्यूल विक्रम और रोवर प्रज्ञान के साथ भारत का चंद्रयान तीन मिशन पिछले साल 14 जुलाई को श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया गया था। पूरी दुनिया ने सराहा था। इसने 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में सुरक्षित सॉफ्ट लैंडिंग की थी और इसके साथ ही भारत चांद के इस क्षेत्र में सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया था। प्रक्षेपण में चार सेकंड की देरी ने चंद्रमा की यात्रा पर गए अंतरिक्ष यान के लिए सुरक्षित मार्ग सुनिश्चित किया था।